दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंकनिफ्टी कल एक जुलाई यानी कि सोमवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे अपॉर्चुनिटी बन सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट वीडियो में दोस्तों हमने डिस्कस किया था अगर ये वापस से तिरपन हजार के ऊपर निकल के स्विंग बनाता है तो एक अच्छा मोमेंटम मिल सकता है, अदरवाइज बावन हजार आठ सौ यानी कि पचास दिन की मूविंग एवरेज के नीचे एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। सुबह सुबह दोस्तों मार्केट जब बुलिश बनी थी, डेटा सुबह सुबह पॉजिटिव था, इस वजह से मैंने बुलिश प्लान किया था सुबह सुबह क्योंकि डेटा भी पॉजिटिव था और हर बार डेटा के साथ हम चलते भी हैं। लेकिन जब मुझे स्ट्रेंथ नहीं दिखी मार्केट में, ऊपर तीन चार जब डोजी कैंडल बन गई, क्योंकि ये ऐसे वेट नहीं करते, अगर मार्केट को निकलना होता है तो ये एक या दो कैंडल में निकल जाती है स्विंग बना के, लेकिन ऊपर कई कैंडल ऐसी थी जो होल्ड कर रही थी, मार्केट में स्ट्रेंथ नहीं दिखी, इस वजह से मैं उसमें से फिर कॉस्ट के आसपास निकल गया। हालांकि उसमें कोई प्रॉफिट लॉस नहीं होता है, पेपर ट्रेड करने के लिए मैं एक्सपेरिमेंट करता हूं, लेकिन उसके साथ मैंने अपडेट दिया था कि भाई बावन हज़ार सात सौ पचास के नीचे निकलती है बैंक निफ्टी तो एक अच्छा मूव आ सकता है डाउन साइड, लेकिन मैं काम नहीं करूंगा क्योंकि मैं एक नेगेटिव क्लोजिंग का इंतजार करूंगा। एक या दो दिन अगर मार्केट नेगेटिव क्लोज करेगी तभी अग्रेसिव पुट साइड प्लान करूंगा। ये सब मैंने अपडेट किया था, क्या क्या चीज़ें हमने डिस्कस की थी वो भी हम बताएंगे। पहले ये देख लेते कल कहाँ पे मोमेंटम हो सकता है। एक प्रॉफिट बुकिंग दोस्तों देखने को मिली। खास बात यह थी कि इंडेक्स भले ही गिरे हुए हों लेकिन स्टॉक के अंदर इतनी बिकवाली नहीं थी जितना इंडेक्स माइनस था। अब देखिए हम इसका इंतजार कर रहे थे कि भाई एक नेगेटिव क्लोजिंग आ जाए, फिर मार्केट अगर फॉलो थ्रू करेगी तो क्या होगा, कंटिन्यू हम प्लान कर सकते हैं। क्लोजिंग आई है बैंक निफ्टी की बावन हजार तीन सौ बयालीस के आसपास, लेकिन खास बात क्या है, बावन हजार सौ के आसपास, बावन हजार सौ से लेके बावन हजार के बीच में ये एक बाउंस बैक एरिया है, बाइंग एरिया है और यहाँ पे एक दो सौ दिन का मूविंग एवरेज भी है। तो पहला बाउंस बैक ये आप पहले नोट कर लीजिए अपने चार्ट में, यहाँ पे या तो स्विंग बन सकते हैं या फिर यहाँ से ब्रेकडाउन हो सकता है। पहला बाउंस बैक एरिया दोस्तों बावन हजार से लेके बावन हजार सौ के बीच में है। दूसरा जो बाउंस बैक एरिया है वो इक्यावन हजार सात सौ पचास से आठ सौ के बीच में, बिल्कुल नजदीक है मूविंग एवरेज टूटने के बाद। तो इस पे काम कैसे कर सकते हैं वो ध्यान से सुनिएगा। <clears throat> अभी दोस्तों जो ब्रेकडाउन हुआ है, अगर आप देखोगे बैंक निफ्टी का, वो हुआ है बावन हजार छह सौ से सात सौ के बीच में, यानी कि पचास दिन का मूविंग एवरेज के नीचे मार्केट आ रही है। अगर बैंक निफ्टी दोस्तों कल फ्लैट खुलती है, या फ्लैट खुले या फिर गैप अप खुले, फ्लैट खुले या फिर गैप अप खुले बावन हजार चार सौ पाँच सौ इस रेंज में, बुलिश हम तभी प्लान कर सकते हैं जब ये ब्रेकडाउन जहां से हुआ है इसके ऊपर अगर निकलना शुरू कर दे और स्विंग बना दे। चलिए मैं ये लाइन मार्क कर देता हूं, आप सब भी अपने चार्ट में मार्क कर लीजिएगा ताकि लाइव मार्केट में आपको ये काम आ सके।
ये दोस्तों एक इंपॉर्टेंट लेवल है जहां पे 50 दिन का मूविंग एवरेज है, <clears throat> ठीक है। और अगर आप देखोगे ब्रेकडाउन होने के बाद, ये देखिएगा ब्रेकडाउन होने के बाद रीटेस्ट भी इसी लेवल का हुआ है, ठीक है। तो ये लेवल हमारे लिए क्या हो गया, फिलहाल के लिए रेजिस्टेंस हो गया। अगर मार्केट को फॉलो थ्रू करना होगा <clears throat> तो फ्लैट खुले या फिर गैप अप खुले। अगर इसको डाउन साइड फॉलो थ्रू करना है तो ये आज का जो लो है ये ब्रेकडाउन होने के बाद एक बावन हज़ार सौ, बावन हज़ार यानी कि तीन सौ, ढाई सौ, तीन सौ पॉइंट का एक मोमेंटम हमको मिल सकता है। अगर ऐसा होता है तो 200 दिन के मूविंग एवरेज तक 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा, लेकिन ये थोड़ा सा स्पीड से यानी कि थोड़ा सा फास्ट हो सकता है। ऐसा नहीं है कि धीरे धीरे जाए, क्योंकि स्पेस नहीं है। अगर आप यहाँ पे स्विंग बनने का इंतजार करोगे तो फिर मार्केट में 100 पॉइंट मुश्किल से मिलने वाले हैं, क्योंकि कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं जो स्विंग बनने में खा जाते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा फास्ट मोमेंटम हो सकता है और बावन हज़ार का टारगेट थोड़ा सा जल्दी आ सकता है एक या दो कैंडल में। लेकिन अगर मार्केट रिकवर करना शुरू की तो दो पॉइंट है रिकवर करने के। पहला पॉइंट तो ये बाउंस बैक एरिया है बावन हज़ार के आसपास, बावन हज़ार सौ, बावन हज़ार के बीच में। अगर बैंक निफ्टी फटाक से नीचे आ जाती है तो यहाँ पे या तो कोई बुलिश कैंडल बने, ठीक है, या फिर यहाँ पे आके कोई इस तरीके का डब्ल्यू पैटर्न प्राइस एक्शन बन जाए। अगर ऐसा होता है तो मैं बावन हज़ार के नीचे पचास साठ या सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के बावन हज़ार चार सौ तक का टारगेट प्लान कर सकता हूं, यानी कि यहां तक की मैं रिकवरी प्लान कर सकता हूं बावन हज़ार के नीचे पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के, ठीक है, जहां से मार्केट रिकवरी करना शुरू करेगी। अब यहां तक मैंने दोस्तों इसलिए बोला क्योंकि ये पहला स्विंग होगा जिसको मार्केट रेस्पेक्ट करेगी। ध्यान से सुनिएगा, मार्केट एक स्विंग पे चलती है भाई, ये देखिएगा। अगर मार्केट दोस्तों डाउन साइड आती भी है और यहां से रिकवरी भी करती है तो ये पहला स्विंग होगा 400-500 के बीच में जिसको मार्केट रेस्पेक्ट करके वापस थोड़ा सा करेक्शन दिखा सकती है। तो इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। अगर दोस्तों मार्केट को कल ज़्यादा मतलब अच्छी खासी गिरावट दिखाएगी तो उसका साइन हमको क्या मिल सकता है? उसका साइन दोस्तों हो सकता है गैप डाउन खुल जाए। गैप डाउन खुलने के बाद बावन हज़ार के आसपास थोड़ा सा अपने आप को होल्ड करे, थोड़ा सा संभाले अपने आप को, साइडवेज रहे। उसके बाद अगर बावन हज़ार के नीचे निकल के कोई स्विंग बनता है, फिर बावन हज़ार के नीचे निकलते ही बावन इक्यावन हज़ार आठ सौ का टारगेट तो थोड़ा सा जल्दी मिल सकता है, लेकिन गैप डाउन खुलने के बाद इक्यावन हज़ार आठ सौ के आसपास आके कुछ पॉइंट ये मिल सकते हैं। उसके बाद अगर स्विंग आता है तो ये वापस से बावन हज़ार या फिर इक्यावन हज़ार के नौ सौ के लेवल को टच करके वापस से गिर सकती है। अगर ये वापस से गिरी यहाँ पे कोई स्विंग बना के तो फिर हमको 600-700 पॉइंट भी करेक्शन देखने को मिल सकती है। स्विंग के ऊपर मैं स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target के लिए पुट साइड जाना पसंद करूंगा। लेकिन इस पॉइंट को, ये थोड़ा सा दोस्तों क्रूशियल सा पॉइंट है, इसको समझने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है आपको। मैं एक बार फिर से बता देता हूं। बाउंस बैक एरिया दोस्तों बावन हज़ार है, दूसरा बाउंस बैक एरिया इक्यावन हज़ार सात सौ पचास से आठ सौ के बीच में है। तो आप ध्यान से सुनिएगा, गैप डाउन खुली, बावन हज़ार का लेवल ब्रेक डाउन किया, ब्रेक डाउन करने के बाद बावन हज़ार, इक्यावन हज़ार आठ सौ के आसपास आके थोड़ा सा रिकवरी करके फिर से इक्यावन हज़ार नौ सौ को या बावन हज़ार के लेवल को टच करके फिर से अगर कंटिन्यू करेगी तो फिर नीचे स्पेस है हमारे पास, बात को समझ रहे हो। फिर नीचे पचास हज़ार आठ सौ, इक्यावन हज़ार ये हमको स्पेस दिख रहा है, यहाँ तक फिर हम, मैं करेक्शन प्लान कर सकता हूँ अगर यहाँ पे कोई अच्छा सा प्राइस एक्शन बना। प्राइस एक्शन से दो, दोस्तों मेरा मतलब है अगर ब्रेकडाउन के बाद मैं आपको प्राइस एक्शन दिखाऊं, ये देखिए कल की मार्केट में बिल्कुल अच्छा एग्जांपल है। मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया इस लेवल का जो काफी टाइम से होल्ड हो रहा, होल्ड हो रहा था, इसका ब्रेकडाउन देने के बाद देखिए कितना अच्छा स्विंग बना। स्विंग बनने के बाद आप ये देखिए कम से कम 400 पॉइंट की हमको करेक्शन देखने को मिले, 400-500 पॉइंट की। तो ऐसा ही स्विंग अगर बावन हज़ार के आसपास या बावन हज़ार के नीचे मिलता है फिर इसको फॉलो थ्रू मिल जाएगा और मार्केट में करेक्शन हमको देखने को मिल सकती है। आशा करता हूं कि आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। बुलिश दोस्तों मैं तभी प्लान करूंगा जब बैंक निफ्टी फ्लैट खुले या गैप अप खुले बावन हज़ार छः सौ, छः सौ पचास, या, या तो यहाँ पे जाके थोड़ा सा समय बिता के ब्रेकआउट दे, या फिर इसके आसपास इस तरीके का स्विंग बनाए, या फिर इसके ऊपर निकल के इस तरीके का स्विंग बनाए। तीनों ही सिचुएशन में एक तिरपन हज़ार का टारगेट या फिर बावन हज़ार नौ सौ का टारगेट मुझे देखने को मिल सकता है। इसके नीचे मैं स्टॉप लॉस डाले, कहीं ना कहीं बावन हज़ार छः सौ के आसपास मैं स्टॉप लॉस डाल के छः सौ पचास, छः सौ सत्तर, सात सौ के ऊपर निकलने के बाद छः सौ के आसपास का स्टॉप लॉस डाल के कम से कम तीन सौ चार सौ पॉइंट की मैं रिकवरी यहाँ से प्लान कर सकता हूँ। देखिए ये मत सोचिएगा कि भाई मार्केट रिकवरी नहीं कर सकती है, मार्केट में बहुत सारे सपोर्ट जोन है। अब भी अभी इतना ज़्यादा गिरावट हम प्लान नहीं कर सकते हैं जब तक ये इंपॉर्टेंट जो कल का सपोर्ट है बावन हज़ार सौ से लेके बावन हज़ार के बीच में और नीचे इक्यावन हज़ार आठ सौ के आसपास, जब तक ये दो सपोर्ट ब्रेकडाउन नहीं हो जाते तब तक हम प्लान पुट साइड ज़्यादा कर नहीं सकते हैं। छोटे टारगेट थोड़े से मिल सकते हैं क्योंकि मार्केट कहीं से भी दोनों में, दोनों बाइंग एरिया से कहीं से भी मार्केट रिकवरी कर सकती है। बात को समझ रहे हो? तो थोड़े से छोटे टारगेट प्लान कर सकते हैं। गैप अप का हो गया, गैप डाउन का हो गया, फ्लैट अगर खुल के दोस्तों रिकवरी आती है तो तब तक इसके ऊपर नहीं निकलेगी, तब तक मैं कॉल साइड प्लान नहीं करूंगा। एक बार मैं ए, कल का और बता, ए, जो हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था वो मैं आपको एक बार समझा देता हूं। बैंक निफ्टी में हमने क्या डिस्कस किया था ये देखिएगा। सुबह का जो डेटा था दस बजे के बीस मिनट के आसपास पॉजिटिव था, ठीक है, और यही मैंने प्लान किया। तिरपन हज़ार के ऊपर निकलने के बाद स्विंग बनने का इंतजार नहीं किया, ये थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, लेकिन डेटा स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव था भाई, इस वजह से मैंने कॉल साइड प्लान किया था। लेकिन जब मार्केट अपने आप को होल्ड कर रही थी ऊपर की साइड, इतनी स्ट्रेंथ मार्केट में नहीं दिखी तो मैं निकल गया था। उसके बाद मैंने बैंक निफ्टी ब्रेकडाउन लेवल तिरपन हज़ार सात सौ पचास और ब्रेकआउट लेवल तिरपन हज़ार दस का, यानी इस रेंज से निकलने के बाद एक मूव देखने को मिल सकता है। अगर डाउन साइड आई तो मैं आज इग्नोर करूंगा, क्योंकि मैं आपको पता है, मैं आपको पहले ही बताता हूं कि एक नेगेटिव क्लोजिंग का मैं एग्रेसिव होने के लिए वेट करूंगा, ठीक है। और जब भाई आपको थोड़ा सा कम समझ में आए, इससे अच्छा साइड में हो जाओ मार्केट से, ठीक है। लेकिन ब्रेकआउट आया तो मैं कोशिश कर सकता हूँ।
फिर डेटा नेगेटिव बन गया था दोनों, बैंक निफ्टी का डेटा हल्का नेगेटिव बन गया, निफ्टी का अभी भी, यानी कि शाम तक होते होते बारह बजे के बाद भी डेटा निफ्टी का तो हल्का हल्का पॉजिटिव था, लेकिन बैंक निफ्टी का नेगेटिव बन गया था। और उसके बाद ये करेक्शन आई। अगर मैं बारह बजे का टाइम बताऊं, यहाँ यहाँ से करेक्शन आई है, बैंक निफ्टी का डेटा यहाँ से नेगेटिव बना था, बहुत अच्छा स्विंग बना, एक करेक्शन हमको देखने को मिली। तो ये मैं अपडेट दोस्तों बैंक निफ्टी में, निफ्टी के अंदर मैं दोस्तों इसलिए प्लान नहीं कर रहा था क्योंकि ये हमारा लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था, ये लास्ट जो स्विंग है यहाँ से मार्केट रिकवरी कर सकते हो और यहाँ से मार्केट ने रिकवरी भी किया और वापस से अब यहाँ पे आ गई। और बैंक निफ्टी के मुकाबले अगर नेगेटिव होती है मार्केट तो निफ्टी पे भी फोकस हो सकता है, क्योंकि निफ्टी में इतना अच्छा कोई बाउंस बैक एरिया है नहीं तेईस हज़ार नौ सौ या चौबीस हज़ार के नीचे और तेईस हज़ार नौ सौ पचास के नीचे निकलने के बाद, या फिर नौ सौ आप मान लीजिए। हाँ, ये दो TELEGRAM का दोस्तों जो चैनल है सौ परसेंट फ्री है, कॉल टिप्स नहीं है भाई, यहाँ पे आप कहीं सोचो कि कोई कॉल टिप्स मिलेगी। हाँ, डेटा पॉजिटिव है नेगेटिव है, जो पिछले समय से ज्वाइन किया उनको सबको पता कितनी हेल्प मिलती है डेटा से। इंपॉर्टेंट लेवल कौन से हैं, जैसे कि तिरपन हज़ार सात सौ पचास के नीचे फिर हमको चार सौ पॉइंट सौ पॉइंट और डाउन साइड देखने को मिली मार्केट, वो मैं अपडेट करने की कोशिश करता रहता हूं। आप ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिलेगा, नहीं तो कमेंट में पिन कर दूंगा। एक हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, फ्रॉड चैनल को ज्वाइन मत कर लेना भाई, ठीक है। फ्रॉड चैनल बहुत सारे हैं, इस नाम से लिंक से ही ज्वाइन करना, सौ परसेंट फ्री है चैनल है। अगर आप सर्च करोगे तो इस लोगों से इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिलेंगे, उनके सब्सक्राइबर भी आपको हमसे तीन चार गुना ज़्यादा दिख सकते हैं, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं। उनकी पोस्ट पर आपको ऐसे व्यूज नहीं मिलेंगे अड़तालीस हज़ार, पचास हज़ार, तीस हज़ार ऐसे नहीं मिलेंगे, क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर हैं। ना तो भाई मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। प्लीज़ भाई मेरे नाम से किसी को एक पैसा कॉल टिप्स के लिए ना दें। चलिए निफ्टी को देखते हैं। निफ्टी की दोस्तों चौबीस हज़ार के ऊपर, हल्की सी चौबीस हज़ार के ऊपर क्लोजिंग आई है निफ्टी की। अब निफ्टी में बुलिश होने के लिए हमको चौबीस हज़ार सौ के ऊपर निकलना जरूरी है मार्केट, खासकर चौबीस हज़ार पचास साठ के ऊपर स्विंग बनना जरूरी है। यानी कि बुलिश हम कब हो सकते हैं, फ्लैट खुले या फिर हल्की सी गैप अप खुले। चौबीस हज़ार सौ के आसपास अगर कोई ऐसा प्राइस एक्शन बना के निकलते हैं तो आप ये देखिए फिर ये जो डाउन साइड का मोमेंटम है ये शिफ्ट हो जाएगा अपर साइड के मोमेंटम में, यानी कि इसको फॉलो थ्रू नहीं मिलेगा। और यहाँ पे अगर सौ के आसपास कोई स्विंग मिलता है, सौ के आसपास चौबीस हज़ार पचहत्तर के आसपास, तो हमको एक सौ पॉइंट का और मोमेंटम देखने को मिल सकता है, क्योंकि ऊपर कोई इतना खास रेजिस्टेंस तो है नहीं। चौबीस हज़ार दो सौ भी हमको देखने को मिल सकता है। पंद्रह बीस या तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। दोनों ही सिचुएशन में, या तो फ्लैट खुले, गैप अप खुले, सौ के ऊपर निकल के कोई स्विंग बना दे, या फिर सौ के आसपास कोई स्विंग बना दे, तभी मैं प्लान करूंगा। पुट साइड दोस्तों आप देखिए निफ्टी के अंदर एक हल्का सा आपको जो सपोर्ट एरिया दिखेगा वो दिखेगा ये वाला, यानी कि तेईस हज़ार नौ सौ पचास के आसपास। चलिए इसको भी हम मार्क कर देते हैं अपने चार्ट में। ये वाला एरिया दोस्तों निफ्टी में है जो कि काफी नजदीक है। तो अगर दोस्तों कल निफ्टी फ्लैट खुल के या गैप डाउन खुलती है हल्का सा, तेईस हज़ार नौ सौ पचास के नीचे निकल के अगर कोई स्विंग बना देती है, फिर जो ये प्राइस एक्शन जो डाउन साइड बना है इसको फॉलो थ्रू मिल जाएगा।
और फिर मार्केट कंटिन्यू भी हो सकती है। तेईस हज़ार आठ सौ चालीस, तेईस हज़ार आठ सौ, नीचे जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है तेईस हज़ार सात सौ के आसपास ये भी देखने को मिल सकता है। हालांकि एक दिन में नहीं बोल रहा हूँ मैं कि कल ही मार्केट गिर के यहाँ तक आ जाएगी, ऐसे कुछ मार्केट का भरोसा नहीं है, लेकिन यहाँ तक फिर हमको टारगेट डोर ओपन है निफ्टी के लिए। तो अगर तेईस हज़ार पाँच सौ नौ सौ पचास के नीचे निकलती है, कोई अच्छा सा रिटेस्ट करती है, तो मैं बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target के लिए मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। अगर बहुत बड़ा दोस्तों गैप डाउन खुल जाए तो एकदम से रिकवरी प्लान मत कीजिएगा। फिर जो ये आज का क्लोजिंग प्राइस है, हो सकता है शुरुआत में थोड़ी सी रिकवरी दिखा के इस पॉइंट को टच करके वापस ब्रेक डाउन कर दे। तो अगर वापस ब्रेक डाउन करते तो मैं पुट साइड ही प्लान करूंगा, क्योंकि ज़्यादा गैप डाउन अगर खुलती है और निफ्टी रिकवर करती है तो फिर इतना कुछ खास बचेगा नहीं, क्योंकि कितने पॉइंट रिकवरी करेगी। जब तक चौबीस हज़ार पचास के ऊपर निकलेगी दो सौ पॉइंट रिकवरी हो चुकी होगी, उसके बाद हम क्या ही प्लान कर लेंगे। तो उसके लिए हम एक दिन का इंतजार कर सकते हैं। बैंक निफ्टी में देख सकते हैं, अगर मार्केट बुलिश बनती है, प्राइस एक्शन बनाती है अपर साइड, तो बैंक निफ्टी पे फोकस कर सकते हैं। और अगर कल मार्केट बियरिश बनती है, नेगेटिव बनती है, तो हम निफ्टी पे फोकस कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप देखोगे निफ्टी में एक खड़ी खड़ी मार्केट भागी और उसके बाद स्पेस दिख रहा है डाउन साइड, तो निफ्टी में अच्छा दिख रहा है बैंक निफ्टी के मुकाबले। बैंक निफ्टी में जगह जगह पे सपोर्ट है थोड़े थोड़े। बाकी एक बार मैं ऑप्शन चेन देख लेते हैं निफ्टी का। ऑप्शन चैन को दोस्तों दस बजे के बाद देखना है, कल पहले नहीं देखेंगे। वही है चौबीस हज़ार का लेवल है भाई, इंपॉर्टेंट लेवल है, और एक लाख तिरसठ हज़ार मंदड़िए बैठे हैं, दो लाख उन्नीस हज़ार तेजी वाले बैठे हैं। उसके बाद अगर आप देखोगे नीचे जो सपोर्ट है तेईस हज़ार नौ सौ पे है, तेईस हज़ार आठ सौ पे है, तेईस हज़ार सात सौ पे है। तो ये एक एक टूटने के बाद एक एक की बारी आ सकती है। चौबीस हज़ार के नीचे निकलती है नौ सौ का पॉइंट नौ सौ तक जा सकती है, नौ सौ टूटता है आठ सौ तक जा सकती है। अपर साइड देखिए चौबीस हज़ार सौ के आसपास रेजिस्टेंस है, एक लाख सोलह हज़ार ओपन इंटरेस्ट है। तो इसके ऊपर अगर निकलती है, सौ के ऊपर निकलेगी, कोई स्विंग बनाती है, तो हमको चौबीस हज़ार दो सौ भी देखने को मिल सकता है। हर सौ पॉइंट के बाद आपको रेजिस्टेंस और सपोर्ट देखने को मिल स-, मिल रहे होंगे। इसको भी हम दस बजे के बाद देखें, दो दिन के बाद मार्केट खुलेगी भाई, थोड़ा सा इंतजार जरूर करना है। ऐसे नहीं है कि खुलते ही मार्केट में घुस जाओ, इंतजार कीजिए किस साइड मोमेंटम बन रहा है, किस साइड डेटा पॉजिटिव नेगेटिव हो रहा है। मैं आपको, आपको अपडेट करने की पूरी कोशिश करूंगा, उसके बाद ही मैं काम करने की कोशिश करूंगा। बैंक निफ्टी में देखिए तिरपन हज़ार, बावन हज़ार का लेवल देखिए, पहले चौंतीस हज़ार मंदड़िए बैठे हैं, एक लाख सत्रह हज़ार तेजड़िए बैठे हैं, यानी कि पहला सपोर्ट तो बावन हज़ार का है। रेजिस्टेंस आप देखोगे तो बावन हज़ार पाँच सौ, अब देखिए खुद देखिएगा बावन हज़ार पाँच सौ पे अट्ठानवे हज़ार मंदी वाले, लेकिन एक लाख से ऊपर एक लाख अठारह हज़ार तेजड़िए बैठे, और ये इन the money right करके गए, यानी कि इनको कॉन्फिडेंस है कि मार्केट मोमेंटम दे सकती है। तो अगर तीन सौ के नीचे निकलते तो फिर ये लोग पोजीशन काटेंगे और बावन हज़ार का लेवल थोड़ा सा जल्दी टच हो सकता है, ये लोग पैनिक में आ जाएंगे। लेकिन अगर ये बावन हज़ार पाँच सौ के ऊपर निकल गई फिर यहाँ पे पोजीशन ऐड होना शुरू हो जाएंगी और मार्केट एक अच्छा मोमेंटम अपसाइड देना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि ये लोग फिर पोजीशन काटना शुरू कर देंगे पैनिक सिनेरियो में, और फिर हमको तिरपन हज़ार का भी या फिर बावन हज़ार नौ सौ का भी मोमेंटम देखने को मिल सकता है। इसको भी हम दस बजे के बाद ही देखेंगे भाई, पहले ऑप्शन चेन देखने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि पोजीशन सेटल होती है। तो आज का वीडियो दोस्तों यहीं तक था। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए कीजिए कमेंट कीजिए। मैं हर कमेंट पढ़ता हूँ, इससे मुझे भी थोड़ी सी खुशी मिलती है और मुझे प्रेरित करता है आपको कुछ नई नई चीज़ें सिखाने के लिए। अच्छी लगे तो शेयर जरूर करना ताकि जरूरतमंद लोगों तक वीडियो आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपके दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।